बहुत ज़दा अगर सोचते हैं, काफी ज़दा आपको बहुत सारी चीज़े, किसी ने अगर आपको एक लाइन बोल दी, आपको रात भर नींद नहीं आती है, कि मुझे ये जवाब क्यों नहीं सुझा, मैंने उस टेम पे ये क्यों नहीं बोला, अगर ये चीज़े हो जाए या फिर करते हैं, मोट स्विंग्स होती है, बहुत ज़दा टेंशन होती है, तो क्या कभी आपने सोचा है कि ये ओवर थिंकिंग करने की हमारी जो प्रॉब्लम है, इसको कैसे कम करेंगे, कैसे इसको ठीक करेंगे, क्योंकि वो आपके लाइफ को डिस्टर्ब कर रही है, त आप इसको शेयर करो, बाते करो, डिसकस करो, और इसके उपर आपको अपलाई करना है, जो भी टेक्रिंग मैं बताने वाली हूँ, आपको उसको अपलाई करना है, तो पहली चीज़ है, जो कि बहुत बढ़ी रामबान उपा है, कि आप कितना भी ज़्यादा ओवर थिंक कर या फिर आने वाले फ्यूचर में कुछ प्रॉब्लम आएगी, तब हम रियाक्ट करेंगे, आभी से सोच सोच कर हम अपने दिमाग को खराम नहीं करेंगे, तो हमारे जो सोचने की जो इतनी ज़्यादा ही है, प्रॉब्लम छोटी होती है, लेकिन हम उसको बड़ा बनाते है और कैसे अपने मन को डिवेट करेंगे, तो डिवेट करने की अलग-अलग तरीके हो सकते हैं, आप चाहें अपने होबीज में भी बीजी हो जाहिए, अपने आपको इतना बीजी कर लिजे, या आपकी पास फाल्क्तू का समय होगा ही नहीं, जिसको आप इसको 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 सोचने में, दूसरी चीज़ क्या है कि लोगों को इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस ना दे, आपको लगता है कि हाँ कहीं उसने मुझे छोड़ दिया, उसने छोड़ दिया तो मैं क्या करूंगी, मेरे तो कोई इंकम भी नहीं है, मैंने क्या होगा, मेरे क्या होगा, तो जो आपको genuine problem लगता है, आपको लगता है कि हाँ मुझे second income कमाने की जरूरत है, या अपने उपर dependent होने की जरूरत है, तो उसके उपर आप काम करना शुरू कर दीजे, लेकिन सिफ सोचते मत रहिए, सोचने से आपकी problem और भी जादा बड़ी होगी, जो solution आपको कभी भी नह है, तो आपको सोचना नहीं है, बलकि उसके उपर काम करना, आपको लगता है कि नहीं, मुझे second income चाहिए, एक thought आई, तो वो thought आई, तो उसको execute करने की planning बनानी है, क्या-क्या रास्ते आप निकाल सकते हैं, क्या-क्या चीजे कर सकते हैं, वो important है, लेकिन अगर आप बहुत इसके उपर involved हो जाएगा, जहां solution निकल ही नहीं रहा है, सिर्फ question, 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 question ही कर रहे है, तो वो questions पोछना आपके लिए गलत हो जाएगा, वहीं पर तीसरी tip है, कि आपको questions के answer ढूणने के आवशकता नहीं है, मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ, मैं तो सबसे अच्छी प्यारी ब जो है, जैसा है, as it is, छोड़ दीजे, जो अगर आप past को नहीं बदल सकते हैं, आप अपने future को नहीं देखा है, तो सिर्फ और सिर्फ आपके हाथ में present है, उस present को change कर देते हैं, बस आप ये सोचिए कि आज का जो दिन है, वो अच्छा निकल जाए, वो past में क्या हुआ, वो जो भी किया, जिसने किया, बहुत अच्छे किले किया, क्योंकि अगर उसने ये चीज नहीं की होती, तो आज इतनी stability नहीं आई होती, उसको इस हिसाब से देखके सोचिए, उसको इस एंगल से देखके सोचिए, तभी आपको लेगेगा कि नहीं, आपके अंदर जो capability है, एकदम रजाई के अंदर आपको रखता, तो आप इतने comfort zone से कभी बाहर निकल ही नहीं पाते हैं, तो अगर आपके साथ ये सवाल हो रहा है, मन में उठ रहे हैं, कि मुस्तने मेरे साथ है ऐसा सौतेला विभार क्यों किया, तो सारे के सारे जो questions है, उनके answer ढूनना बंद कर छोड़ दीजे, जैसा है, जो है, जैसा है, बस अपने ओपर focus करना, start कर दीजे, चौती चीज, बहुँ जदा जो comfort zone हमने बना करके रखा है, सब के साथ एक अच्छा zone, कि हाँ चलो, सब के साथ हम अच्छा करते हैं, मैंने उसके साथ ऐसे होता है, कई बर क्या होता है, कि हम दूसरों के साथ अच्छा करते हैं, और ये expect करने लगते हैं, कि सामने वाला भी हमारे लिए अच्छा करें, लेकिन उनके तरफ से अगर वो चीज़े आपको थोड़ी सी भी कम ही लगती है, तो आप overthink करना शुरू कर देते हैं, भाई मैं तो उसके लिए इतना खुछ करक देजे, societal pressure के उपर आपको नहीं बनने है, अगर societal pressure भी पढ़ोगे, तो society का इतना pressure नहीं होगा, जितना आपका overthink का pressure हो जाएगा, तो अगर वो चीज़े आपको देनी है, दिल से देनी है, तब ही आप दीजे, नहीं दे सकते हैं, तो चार लोग क्या कहेंगे, ये सोच करक आपे आपको परःशान नहीं होगा, आगर आपको देने में खुशी मिलती है, आपको लगता है कि देने से मैं overthink नहीं करूंगी, या नहीं देने से overthink करूंगी, जो भी चीज़े आपको लगती है किस compliance नहीं होगी, वोई काम आपको करना है, चाहotta है सामने वाला आपको जैसे भी treat करें और अपनी expectation को बिल्कुल zero बना करके चिलिए मतलब यहाँ पर अगर आप शुणने पे होंगे तो चाहे आपको आधा मिले या एक मिले चाहे एक हजार मिले आपके लिए सारा वो positive ही होगा तो अपने आपको positive aspect में रखे और expectation सबसे zero minus नहीं करना expectation expectation बिल्कुल zero कि आपके तरफ से कुछ भी चीज है वो आपकी personal choice कि आप देना चाते हैं या करना चाते हैं लेकिन without expecting others आपकी overthinking की problem अगर दूर नहीं हो गई और chance से need नहीं आए यहाँ पर आप comment करके जरूर अपनी बाते जरूर लिख दीजेगा कि हाँ और जिस दिन अगर आपको peacefully need आने स्टार्ट हो गई तो मुझे thank you भी ज़रूर लिखने ना thank you so much for watching twin survival care